Squelched का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Squelched का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जिसे स्क्वेल्च किया गया हो या जो स्क्वेल्च किया जा चुका हो उसे हम एडजेक्टिव के रूप में Squelched कह सकते हैं। इसके अलावा Squelched जो है वो स्क्वेल्च का पास्ट टेंस और पास्ट पार्टिसिपल होता है, यानी कि स्क्वेल्च की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Squelched. और स्क्वेल्च का अर्थ होता है निचोड़ना, कुचल डालना, मुंह बंद करना, कीचड़ में जाना या पिचकाना। तो जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसकी रचनात्मकता को दबा दिया गया था तो आप कहेंगे her creativity had been squelched, her creativity had been squelched.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।